10.2 एशिया में उपनिवेशवाद। एशियाई सूती और रेशमी कपड़े, मसाले आदि खरीदने के लिए यूरोप से व्यापारी एशिया आते थे। पश्चिमी यूरोप के व्यापारी भारत पहुँचने के लिए नए समुद्री मार्ग की खोज में लग गए और अंततः पुर्तगाल का नाविक वास्को डिगामा जहाज़ से अफ्रीका का चक्कर लगाकर सन चौदह में भारत पहुँचा। इससे पहली बार यूरोप से भारत और चीन के लिए समुद्र मार्ग में आना जाना संभव हो गया। यूरोपीय नाविक जब अमेरिका गए तो उन्हें सैन्य दृष्टि से किसी शक्तिशाली राज्य का सामना नहीं करना पड़ा, लेकिन तब एशिया में कई ऐसे राज्य थे जो उस समय के किसी भी यूरोपीय साम्राज्य से बड़े और सैन्य दृष्टि से ज़्यादा मज़बूत थे। यूरोपीय शक्तियाँ एशिया के इन शक्तिशाली राजाओं को सीधे युद्ध में हराने में सक्षम नहीं थी। हिंद महासागर के तटीय प्रदेशों में पुर्तगालियों ने कई बंदरगाहों पर, जैसे भारत में गोवा, पश्चिम एशिया में हरमुज एवं दक्षिण पूर्व एशिया में मलक्का, अपने सैन्य व व्यापारिक अड्डे स्थापित किए। फिर उन्होंने हिंद महासागर पर चलने वाले व्यापारी जहाज़ों पर लगातार हमला किया और उन्हें कर चुकाने पर विवश किया। उन्होंने इस तरह एक समुद्री साम्राज्य स्थापित करने का प्रयास किया। यह व्यवस्था तब जाकर टूटी जब ब्रिटेन, हॉलैंड और फ्रांस के व्यापारियों ने हिंद महासागर में अपने व्यापारिक अड्डे बना लिए और पुर्तगाल के आधिपत्य को चुनौती दी। 10.2.1 इंडोनेशिया का हॉलैंड द्वारा उपनिवेशीकरण। पूरब के देशों से व्यापार में मुनाफे के लिए पुर्तगाल के साथ साथ अन्य यूरोपीय देश जैसे फ्रांस, इंग्लैंड और हॉलैंड की व्यापारिक कंपनियाँ भी आगे आने लगी। हिंद महासागर में पुर्तगाली वर्चस्व को तोड़ने में हॉलैंड के डच लोगों को सफलता मिली और वे दक्षिण पूर्व एशिया में अपना उपनिवेश स्थापित करने में सफल रहे। हॉलैंड या नीदरलैंड के लोगों को डच कहते हैं क्योंकि वे डच भाषा बोलते हैं। सन 1602 में डच लोगों ने एशिया से व्यापार करने के लिए डच ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित की। हिंद महासागर के व्यापार पर पुर्तगालियों के नियंत्रण को तोड़ने के लिए इस कंपनी को कई युद्ध लड़ने पड़े। अंत में उन्होंने इंडोनेशिया के जावा द्वीप के हिस्सों पर अपना आधिपत्य स्थापित किया। याद रहे कि वहीं मलक्का में पुर्तगालियों का ठिकाना था। डच कंपनी ने प्रयास किया कि वह इंडोनेशिया में उगने वाले सारे मसालों के व्यापार पर एकाधिकार जमाए ताकि उसे यूरोप में मनमानी कीमत पर बेच सके और मुनाफा कमा सके। उसका अभी उन द्वीपों पर अपना राज्य स्थापित करने का उद्देश्य नहीं था। सत्रहवीं सदी में जावा द्वीप समूह पर मातरम वंश का शासन था।
हालाँकि इस राज्य ने लगातार प्रयास किया कि वह डच कंपनी के ठिकानों को हटाए, लेकिन वह असफल रहा और वहाँ एक तरह का दोहरा नियंत्रण बना रहा। जावा द्वीप के कुछ भागों में डच कंपनी का नियंत्रण था और बाकी पर मातरम सुल्तानों का था। मसालों के व्यापार पर डच कंपनी को कई एकाधिकार व रियायतें मिली हुई थी। मसालों तथा गन्नों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए डच कंपनी के दबाव में इंडोनेशिया के वन कटे और उनकी जगह खेत और बागान बने, जहाँ इनका उत्पादन होने लगा। सन 1700 तक डचों ने योजनाबद्ध तरीके से मसाले की खेती एवं उसके व्यापार पर पूर्ण नियंत्रण स्थापित कर लिया था। अब सिर्फ़ मसालों के व्यापार पर ही नहीं, बल्कि उनके उत्पादन पर भी उनका पूर्ण नियंत्रण था। सन 1800 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को समाप्त कर डच सरकार ने इंडोनेशिया का शासन सीधे अपने हाथों में ले लिया और सन 1830 तक जावा द्वीप पर अपना पूरा अधिकार स्थापित कर लिया। डच सरकार ने अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए जावा के किसानों को मजबूर किया कि वे कॉफ़ी, रबड़ या गरम मसाले उगाकर शासन को बहुत ही कम दर पर दें। सरकार ने इन्हें विश्व बाज़ार में बेचकर भारी मुनाफा कमाया। छोटे किसानों को भी खाद्यान्न की जगह इन फ़सलों को उगाना पड़ा। परिणाम स्वरूप वहाँ खाद्य संकट उत्पन्न हो गया और अकाल की स्थिति पैदा हो गई। इसके खिलाफ बहुत से विद्रोह हुए, लेकिन डच शासन ने इन विद्रोहों को कठोरता के साथ दबा दिया। यह परिस्थिति सन 1870 तक बनी रही। बागान अर्थव्यवस्था। सन 1870 के बाद इंडोनेशिया में व्यापक पैमाने पर डच पूंजी का निवेश बागान प्लांटेशन में हुआ। हज़ारों एकड़ के जंगलों को काटकर उस ज़मीन पर कोई एक व्यापारिक फ़सल, जैसे रबर, कॉफ़ी, चाय, काली मिर्च या गन्ने को ज़्यादा मात्रा में उगाए जाने को बागान कहते हैं। उत्पादन को बेचने के लिए तैयार करना बागान के ही कारखानों में होता है। इनमें सैकड़ों मजदूर सपरिवार रहते हैं और दिन रात काम करते हैं। इन्हें मजदूरी दी जाती है। कई इंडोनेशिया द्वीपों में इस तरह के बागान स्थापित हो गए। इससे इंडोनेशियाई जल्दी ही कोको, चाय, कॉफ़ी, रबड़ इत्यादि वस्तुओं का प्रमुख निर्यातक बन गया। बागानों के मालिक ज़्यादातर यूरोपीय होते थे और मजदूर स्थानीय लोग तथा चीन और भारत से लाए गए लोग थे। इस तरह इंडोनेशिया में एक मिश्रित समाज का विकास हुआ।